नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब का hi fi study point तंत्र यानी respiratory system, जो कि बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो है दोस्तों। आपकी डिमांड पर ये वीडियो आया है। आप बहुत ज़्यादा इसकी डिमांड कर रहे थे कि सर आपने रक्त परिसंचरण तंत्र, swasan tantra का और वीडियो आप बनाइएगा, जैसे कि आपने रक्त परिसंचरण तंत्र का बनाया है, तो उसी प्रकार से मैं आपके लिए वीडियो लाया हूँ। बहुत ही अच्छा वीडियो है दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा और लास्ट देखें। अगर आपने हमारी बायोलॉजी की अन्य वीडियो नहीं देखी है तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन के लिंक में आप जाकर देख सकते हैं, जहाँ पर ब्लड, रक्त परिसंचरण तंत्र, मानव आई और सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए शुरू करते हैं swasan tantra. swasan tantra यानी respiratory system क्या होता है? respiratory system, चलिए पहले इसकी परिभाषा समझते हैं। तो मानव में श्वासन के लिए विशिष्ट श्वासन अंग मिलकर काम करते हैं, उसे ही swasan tantra कहते हैं। यानी कि जो मानव के श्वासन के लिए जो अंग काम करते हैं, सिर्फ एक अंग का नाम यहाँ swasan tantra नहीं है। तंत्र कब बनता है? जब सारे अंग मिलकर एक काम करें, ठीक है, तो वही क्या कहलाता है? swasan tantra. जैसे पाचन, पाचन में मैंने आपको बताया था सारे अंग मिलकर काम कर रहे थे, तो वो हो गया था पाचन तंत्र, ठीक है। तो जैसे नाक, मुंह, ठीक है, श्वास नली, ग्रसनी और भी हमारे फेफड़े, ये सारे अंग मिलकर इसमें काम करते हैं, तो इसी वजह से ये कहलाता है swasan tantra, ठीक है, मतलब जिसके द्वारा श्वास की प्रक्रिया की जाए, ठीक है। तो अब swasan tantra का सबसे महत्वपूर्ण जो अंग है वो है फेफड़ा, यानी कि लंग्स, ठीक है, जिसको फुसफुस भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? फुसफुस, ठीक है। तो बोला जाए फुसफुस क्या है, ठीक है, तो फुसफुस क्या है? फेफड़ा, या swasan tantra का सबसे महत्वपूर्ण अंग है। और आपको फेफड़ा विकल्प ना देकर फुसफुस विकल्प तो आप फुसफुस टिक कर सकते हैं, क्योंकि फुसफुस इसका दूसरा नाम है, ठीक है। जहाँ गैसों का आदान प्रदान होता है, यानी कहाँ पे, जो फेफड़े के अंदर जो होता है वो गैसों का आदान प्रदान होता है। आगे मैं आपको बताऊंगा कैसे गैसों का आदान प्रदान होता है, ठीक है। इसलिए इसे फुसफुसीय श्वासन भी कहते हैं, यानी इसलिए ही इसे फुसफुसीय श्वासन भी कहते हैं, यानी कि श्वासन की प्रक्रिया में ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भाग लेता है। कौन? फेफड़े, ठीक है। अब समझते हैं श्वास, श्वास, ठीक है, यानी कि ब्रीथिंग, ठीक है। ब्रीथिंग क्या होती है? ब्रीथिंग मतलब होता है कि यानी श्वास का लेना और श्वास का छोड़ना, ठीक है, यानी कि दोनों प्रक्रियाओं को मिलकर ही क्या कहलाती है? ब्रीथिंग, ठीक है, यानी श्वासोश्वास, ठीक है। तो इसको समझते हैं, ये दो प्रकार की होती है। कौन कौन से प्रकार की होती है? आपको दोनों प्रकार के नाम याद होने चाहिए। अंतःश्वासन यानी इंस्पिरेशन और निश्वासन। निश्वासन बोला जाता है बाह्य श्वासन यानी एक्सप्रेस, ठीक है, एक्सपिरेशन, ठीक है। अंतःश्वासन यानी अंदर की ओर सांस लेना, निश्वासन यानी कि बाहर की ओर सांस छोड़ना, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं ब्रीथिंग। तो वायुमंडल से जब आप अंदर की ओर सांस लेंगे, कहाँ से लेंगे? वायुमंडल से, ठीक है, अंदर की ओर सांस लेना यानी वायुमंडल से अंदर की ओर सांस लेना, ठीक है। और किसको लेंगे आप उसमें? वायु को, यानी कि हवा को, ठीक है। तो आपको क्या प्राप्त होगा? जैसे कि वायु है और वायु आपने अंदर की ओर सांस ली, ठीक है, तो आपको वायुमंडल से क्या-क्या गैसें प्राप्त होंगी, ठीक है, तो वही कहलाएगा आपका अंतःश्वासन, ठीक है। तो अंतःश्वासन में आपको एन टू यानी कि नाइट्रोजन गैस मिलेगी अठहत्तर प्रतिशत, ठीक है। उसके बाद ओ टू यानी कि ऑक्सीजन गैस मिलेगी आपको इक्कीस परसेंट, ठीक है। ये सब वायुमंडल में उपस्थित गैसें की मैं बता रहा हूँ मात्रा। और सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड जो होगी आपको zero point zero three percent, ठीक है। और जलवाष्प, जलवाष्प कितना होगा? जीरो पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। जलवाष्प मतलब उस वायु की आर्द्रता, ठीक है। तो ये सारे हम वायुमंडल से ग्रहण करते हैं, ठीक है, श्वासन के समय, यानी श्वास लेते समय, जब हम एक श्वास लेते हैं तब, ठीक है। और जब हम निश्वासन करते हैं इसका, ठीक है, यानी सांस को छोड़ते हैं, बाहर की ओर छोड़ना, ठीक है, फेफड़ों से। किससे छोड़ेंगे? फेफड़ों से, क्योंकि आपको श्वास लेना और श्वास छोड़ने का काम किसका है? फेफड़ों का। आप फेफड़ों के द्वारा ही सांस लेंगे। आपसे पूछा जाए श्वास किसके अंग द्वारा लिया जाता है, तो फेफड़ों द्वारा, ना कि आप मुंह या नाक, ठीक है। वैसे तो आप नाक और मुंह क्या, ये जाने के रास्ते हैं, श्वास के रास्ते यानी श्वास के मार्ग हैं, ठीक है। तो इसमें आपको जब श्वासन करते हैं तो आप क्या-क्या गैसें आप अब छोड़ते हैं, ठीक है। तो ये देखते हैं, लेने वाली गैसें मैंने आपको बता दी, अब छोड़ने वाली गैसें देखते हैं क्या-क्या आप छोड़ते हैं, ठीक है। तो जो नाइट्रोजन है एज ए इट, जितनी लेते हैं उतनी ही छोड़ते हैं, नाइट्रोजन से हम कोई यूज नहीं करते, यानी नाइट्रोजन गैस हमारे कोई कार्य नहीं करती, ठीक है। ऑक्सीजन ली कितनी थी हमने? इक्कीस परसेंट, आप देख सकते हैं ली कितनी थी इक्कीस परसेंट, और छोड़ के अब बाद में हमारे पास कितनी परसेंट छोड़ी हमने? सत्रह परसेंट, यानी चार परसेंट हमने इसकी रोक ली, ठीक है। तो चार परसेंट ऑक्सीजन गैस को हम एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है। और कार्बन डाई, कार्बन डाई कितनी ली थी हमने? Zero point zero three percent, और हम जब छोड़ी थी तो हमने छोड़ी चार परसेंट, यानी कि चार का फेरबदल हो रहा है, देख सकते हो। ऑक्सीजन चार हमने कम छोड़ी और कार्बन डाई चार हमने ज़्यादा छोड़ी, ठीक है। और उसके बाद जल वाष्प हमने कितना लिया था? पॉइंट फाइव परसेंट लिया था, और जो कि छोड़, जब हम इसको छोड़ते हैं तो कितना छोड़ते हैं? Six point five percent. आप इस जलवाष्प को आप ऐसे समझ सकते हैं, जब आप जाड़ों के दिनों में आप अपनी भाप को अपने हाथ पे मार के देखना तो आपको वहाँ पे पानी पानी आर्द्रता सा दिखेगा, ठीक है। तो वही होती है जल वाष्प, ठीक है, यानी कि आप उसके साथ में जल की मात्रा भी छोड़ते हैं, ठीक है, इसी वजह से आपको प्यास लगती है, ठीक है। आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा। ऑक्सीजन कितनी लेते हैं हम? इक्कीस परसेंट, और छोड़ते कितनी है? सत्रह परसेंट, ठीक है, चार परसेंट रुकते हैं, ठीक है। उसके बाद C O two zero point zero three percent, ठीक है, वायुमंडल में जितनी होती है उतनी लेते हैं, लेकिन छोड़ती कितनी है? चार परसेंट लगभग, ठीक है, चार पॉइंट छः होती है लगभग ये, लेकिन आपको लगभग में याद रखना है चार परसेंट। और नाइट्रोजन एज ए इट अठहत्तर परसेंट लेते हैं, अठहत्तर परसेंट ही छोड़ते हैं, ठीक है। आई होप कि आपको ये पता चल गया होगा कि अंतःश्वासन और निश्वासन दोनों प्रक्रिया, ठीक है, यानी श्वासन लेते समय हम कितनी श्वास लेते हैं कौन सी गैस की, और छोड़ते समय कितनी गैस छोड़ते हैं, ठीक है। अब समझते हैं कुछ जंतुओं के मुख्य श्वासन अंग, यानी कुछ जंतु होते हैं उनके अंदर मुख्य श्वासन अंग कौन से होते हैं, ठीक है, तो उनको समझते हैं। जैसे कि स्तनधारी जो जीव होते हैं, स्तनधारी जीव कौन से कहलाते हैं, यानी कि वे जीव जो कि अपने बच्चों को जन्म देते हैं, सीधे बच्चों को जन्म देते हैं, ठीक है। इस प्रकार से आप पहचान सकते हैं वो सब क्या होते हैं, स्तनधारी, ठीक है, जो अपने बच्चों को जन्म देते हैं वो क्या होते हैं, स्तनधारी, और जो अंडों को जन्म देते हैं वो स्तनधारी नहीं होते, ठीक है। तो जैसे कि मनुष्य, पशु, ये सब क्या स्तनधारी है। ये सारे जीव जंतु फेफड़ों से अपना मुख्य अंग, इनका श्वसन अंग क्या है, फेफड़े यानी लंग्स, ठीक है, तो लंग्स से अपना श्वसन क्रिया करते हैं, ठीक है।
उदाहरण में आपको मैंने बता दिया मनुष्य और पशु, ठीक है। अब दूसरा समझते हैं मछली। जो मछली जो होती है, ठीक है, अब वो क्या करती है, वो क्लोम से सांस लेती है। क्लोम क्या है ये? क्लोम एक गलफड़े का हिंदी नाम है। आप गलफड़े आपने देखे होंगे, यानी गिल्स, ठीक है, गिल से सांस लेती है कौन? मछली, ठीक है। आप यहाँ से इसको समझ सकते हैं, ठीक है। तो अब गलफड़े से कौन सांस लेती है? मछली, ठीक है। तो जिसका हिंदी नाम क्या है? क्लोम, और इसे उर्दू में बोलते हैं गलफड़े, ठीक है। उर्दू का नाम है ये गलफड़े, ठीक है, और गिल्स इंग्लिश में बोलते हैं। तो मछली के जो आपको साइड में देखा होंगे गलफड़े लगे होते हैं, वहीं से सांस लेती है, ठीक है, तो छोड़ती है। उसके बाद कीट, जो कीट पतंग होते हैं, छोटे छोटे कीट होते हैं, वो अपनी जो सांस लेते हैं वो किससे लेते हैं? श्वास नली से, यानी ट्रैकिया से, ठीक है। श्वास नली से अपनी सांस लेते हैं कीट, ठीक है। श्वास नली होती है, जैसे हमारे शरीर के अंदर श्वास नली है, तो हम तो किससे श्वास ले रहे हैं? फेफड़ों से, लेकिन वो लेते हैं डायरेक्ट श्वास नली से, ठीक है। मेंढक जब पानी में हो और जमीन के ऊपर हो तब वो श्वास जो लेता है, एडल्ट मेंढक की बात चल रही है यहाँ पे, बच्चे मेंढक की बात नहीं चल रही है, एडल्ट मेंढक की, ठीक है। तो फेफड़ों से, तब कहाँ से लेगा? फेफड़ों से। लेकिन जब वही मेंढक जमीन के अंदर छुप जाए, यानी निष्क्रिय आवश्यकता अवस्था में पहुंच जाए, निष्क्रिय जहां पे आपको क्रिया ना हो, ठीक है, तो जमीन के अंदर जब मेंढक पहुंच जाता है तो वो सांस लेता है त्वचा से। तो मेंढक का आपको कंफर्म याद रखना है, जमीन के ऊपर और पानी में होगा तो फेफड़ों से, और जमीन के अंदर होगा तो कैसे? त्वचा से सांस लेता है। अब टेडपोल, टेडपोल क्या होता है? मेंढक का बच्चा, ठीक है। मेंढक के बच्चा जो होता है वो जो सांस लेता है वो लेता है क्लोम से, यानी गलफड़े से, ठीक है। तो क्लोम से सांस लेता है मेंढक का बच्चा, ठीक है। जब मेंढक एडल्ट हो जाता है तो वो सांस लेता है त्वचा और फेफड़ों से। त्वचा से कब लेगा? जब जमीन के अंदर होगा, और पानी के ऊपर, पानी में या जमीन के ऊपर होगा, क्योंकि आपको पता है मेंढक क्या है? उभयचर, ठीक है, जो जल में भी रह सकता है और जमीन पर भी रह सकता है, ठीक है। तो इस वजह से ये फेफड़ों से सांस लेता है, ठीक है। तो टेडपोल आपको याद रखना है, गलफड़े यानी कि गलफड़े से सांस लेता है क्लोम से, ठीक है। क्लोम भी विकल्प आपको मिल सकता है, क्लोम जो गलफड़े का हिंदी नाम है, ठीक है, गिल्स का, ठीक है। उसके बाद छिपकली, छिपकली जो सांस लेती है वो फेफड़ों से लेती है, ठीक है। छिपकली भी किससे सांस लेती है? फेफड़ों से, ठीक है। स्तनधारियों में फेफड़ों से सांस लेती है, ठीक है। अब देख सकते हैं आप यहाँ से जो मनुष्य है वो किससे लेता है? फेफड़ों से सांस, यहाँ पे समझ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो मछली, अब मछली कहाँ से सांस लेती है? यहाँ पे देख सकते हैं इसके जो क्या है, गलफड़े, ठीक है, यहाँ से सांस लेती है मछली, ठीक है। तो गलफड़े से सांस कौन लेती है? मछली, ठीक है। यहाँ पे ये आप चित्र से मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं क्लोम। उसके बाद जो मेंढक के जो टेडपोल, टेडपोल क्या होते हैं? आपने बचपन में देखे होंगे ऐसे छोटे छोटे, जो आप बचपन में मछली समझते होंगे, लेकिन रियल में ये मछली ना होकर क्या होते हैं, मेंढक के जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं, यानी मेंढक के लावा जो कहलाते हैं, ठीक है, तो वो टेडपोल होते हैं। क्या होते हैं? टेडपोल, ठीक है, जो कि किससे सांस लेते हैं? वो लेते हैं क्लोम से, यानी गलफड़े से सांस लेते हैं, ठीक है, क्योंकि ये मछली के आकार के ही होते हैं। उसके बाद ये इस आकार के बन जाते हैं, ठीक है, जिन्हें पूंछ वाले मेंढक कहकर हम पुकारते हैं, ठीक है। तो ये हो जाते हैं, उसके बाद ये अपनी पूंछ त्याग देते हैं, ठीक है। तो उसके बाद ये सादा सिंपल मेंढक बन जाते हैं। ये मेंढक जो है अब जल में तो किससे सांस लेगा? फेफड़ों से, और जमीन के अंदर पहुंच जाएगा तो किससे लेगा? त्वचा से, ठीक है।
अब आपको एक नोट याद रखना है, मनुष्य एक मिनट में, एक मिनट में लगभग 15 से 18 बार श्वास लेता छोड़ता है। यानी कि जो मनुष्य जो है एक मिनट में लगभग 15 से 18 बार श्वास लेता है, ठीक है। कितनी बार? 15 से 18 बार लगभग की बात चल रही है, थोड़ा एक दो ज़्यादा हो सकता है, ठीक है। तो आपको 15 से 18 बार एग्जैक्ट याद रखना है। इसके बीच में अगर 16 बार हो तो आप विकल्प कर सकते हैं, 17 बार हो आप विकल्प लगा सकते हैं, ठीक है। जबकि छोटा बच्चा, अगर कोई छोटा बच्चा है तो वो श्वास 22 से 25 बार लेता है। कितनी बार लेता है? 22 से 25 बार, यानी छोटा बच्चा मनुष्य की तुलना में ज़्यादा श्वास लेता है, ठीक है। आपने देखा होगा बच्चे की धड़ा, आप धड़कन देखना सुनकर, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा तेज चलती है एक मनुष्य की तुलना में, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। अब समझते हैं मानव श्वासन के मार्ग, ठीक है। तो मानव श्वासन के मार्ग कौन-कौन से हैं? सबसे पहले जो श्वासन का मार्ग है वो है नोज, ठीक है। यानी कि जब हम श्वासन प्रक्रिया जो होती है हमारी सबसे किससे होती है? नोज या मुंह, ठीक है। तो मुंह से तो हमारा जो श्वास लेना होता है सही नहीं होता है। क्यों? क्योंकि जो धूल कण मिट्टी जो सब होती है वायुमंडल में, वो सब हमारे मुंह के द्वारा सीधे हमारे पेट के अंदर चली जाती है। इस वजह से बोलते हैं जो रनर भी होते हैं, जो रनिंग करते हैं, उनके लिए भी बोला जाता है कि आप जो सांस लेनी है तो आप किससे लीजिएगा? नाक से लीजिएगा, ठीक है। तो नाक के पहले मैं आपको काम बता देता हूँ। नाक का काम जो है सूंघना हुआ श्वासन का कार्य करती है, ठीक है। नाक क्या करती है, यानी नोज जो करती है सूंघने का काम करती है एक तो, ठीक है, यानी कि हमें गंध का महसूस कराती है, गंध खुशबू जो भी है, और श्वासन का काम करती है, हमें सांस लेने का काम करती है, ठीक है। अब जो नाक के अंदर आप देखते हो कि बाल होते हैं, ठीक है, छोटे छोटे, जो बहुत से लोग काट देते हैं, काटने नहीं चाहिए, ठीक है, छोटे कर देने चाहिए, लेकिन पूरे पूर्ण तरह से इसे समाप्त नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि जो धूल कण जो होते हैं वायुमंडल की जो हवा में, उनको रोकने का काम करते हैं कौन? ये नाक के बाल, ठीक है, यही करते हैं धूल कण को रोकने का काम, ठीक है। कौन करते हैं? बाल, ठीक है। तो पूछा जाए बालों का काम है धूल कण को रोकना, ठीक है। उसके बाद यहां से देख सकते हैं नाक के अंदर, ठीक है, यहां से यह एयर हमारी इधर को जाती है, यानी कि वायु इधर से जाती है, ठीक है। नासा छिद्र, अब नासा छिद्र क्या है, यानी नाक के अंदर आपको पता है दो छिद्र होते हैं, एक इधर और एक दूसरी साइड। इसके बीच में क्या लगा होता है? नासा पट, यानी कि एक बीच में पट लगा होता है, ठीक है, जो कार्टिलेज का बना होता है, यानी कि बहुत पतली हड्डी का, यानी कि एक प्रकार की कार्टिलेज जो होती है उस हड्डी का बना होता है, ठीक है, जो कि बहुत आसान तरीका से, जैसे कि आपकी नक्की वक्की जब चल जाती है तो उसमें टूटने का इसका खतरा हो जाता है, ठीक है। तो जिस पर आप देख रहे हैं, जिस पर एक तरल पदार्थ लगा होता है जिसका नाम होता है म्यूकस, ठीक है। आप जब अपनी नाक में उंगली डाल के देखोगे तो आपको इसमें जरूरी नहीं आपको हमेशा जुकाम हो, फिर भी जब आप नाक में उंगली डालोगे तो आपको इस पर तरल पदार्थ लगा मिलेगा, ठीक है। उस तरल पदार्थ का नाम ही है म्यूकस। ये क्या काम करता है म्यूकस? म्यूकस जो है, जो धूल कण होते हैं जो बाल से नहीं रुके, वो सीधे अंदर चले जाते हैं कुछ धूल कण, तो उनको अपनी ओर चिपका लेता है, ठीक है। इसकी वजह से ही धूलकण हमारी नाक में चिपक जाते हैं, ठीक है। तो बाद में आप जब मुंह धोते हो तो उसमें साफ कर लेते हो, ठीक है। तो ये धूलकण जो को चिपकाने का काम भी कौन करता है? म्यूकस, ठीक है। एक तो सबसे पहले बाल ने किया, दूसरा किसने किया? म्यूकस ने, ठीक है। तो जो हमारी प्राकृतिक तौर पर सारी चीजें हैं, ठीक है।
उसके बाद तीसरा पॉइंट है नाशा मार्ग। अब नाशा मार्ग क्या है, यानी कि इसके अंदर जो जगह है, खाली जगह जो है, उसी को बोलते हैं नाशा मार्ग, यानी कि हवा जा, वायु जाने का मार्ग, ठीक है, जिसको नाशा गुहा के नाम से जाना जाता है। यानी कि हमारे जो नाक के छिद्र हैं दो, ठीक है, उनके दोनों ओर क्या है, काफी जगह है अंदर, ठीक है, तो उस जगह को ही बोलते हैं नाशा गुहा, ठीक है। और इस गुहा के अंदर से ही हमारी श्वास यानी कि वायु जाती है, ठीक है, यानी कि नाशा मार्ग का काम हो गया नाशा गुहा के रास्ते वायु को ले जाना, ठीक है। तो ये वायु को लेके जाती है यहाँ से दोनों छिद्र से, ठीक है। तो ये पॉइंट यहाँ तक आपको क्लियर हो गया, यानी कि नाक से हमें क्या ले जाती है, सांस, ठीक है, जिसमें दो छिद्र होते हैं और जो कि जिसके बीच में क्या लगा होता है, एक पट लगा होता है जिसमें म्यूकस तरल पदार्थ लगा होता है, और इसकी जो खाली जगह होती है उसे क्या बोलते हैं, नाशा गुहा, और इस जगह जो निकल जाता है वो नाशा मार्ग, ठीक है, यानी नेशनल पेज, ठीक है। उसके बाद जो होती है ग्रसनी, इसके आगे क्या होती है, ग्रसनी, यानी कि जिसको बोलते हैं फेरिक्स, ठीक है। तो नासा मार्ग ग्रसनी में खुलता है, यानी जो नासा मार्ग जो होता है, जो खाली जगह होती है वो किसमें जाकर खुलता है, ग्रसनी में, ठीक है। आप देखते हो सीधे ये नाक से ऊपर के सीधे कहाँ खुलता है, ग्रसनी में, ठीक है, जिसको हम हलकटा बोलते हैं अपने गाँव की भाषा में, ठीक है, हलकट, ठीक है। तो जो खाली जगह आप मुंह खोल के देखोगे तो अंदर की ओर आपको एक खाली जगह दिखेगी, उसी को वो ग्रसनी से ही मार्ग होता है, ठीक है। यहाँ दोनों श्वास नली और आहार नली के मार्ग खुलते हैं, यानी कि क्या होता है, यहाँ से मैं आपको डायग्राम से समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो ये देखो, ये हो गई हमारी नोज, ठीक है, यहाँ से नसल को आप समझते हो नाशा मार्ग, और यहाँ से जो जगह खाली है वो क्या हो गया, नाशा मार्ग, ठीक है। उसके बाद यहाँ से जो आ रही है ये जगह, ये ठीक है, यहाँ पे ये वाला जो पॉइंट है वही कहलाता है, क्या कहलाता है, ग्रसनी, यानी प्रीविक्स, ठीक है, ग्रसनी, यही है ग्रसनी, ये खाली जगह, ठीक है। इधर से देखो मुंह के अंदर से आप खोल के देखोगे तो यहाँ पे जीभ के पीछे को ये दिखेगी, ठीक है। तो यहाँ पे मैं पॉइंट बना रहा हूँ, यही है हमारी ग्रसनी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मैंने बताया था, क्या बताया था कि श्वास नली और आहार नाल मार्ग खुलते हैं, तो देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाली जो मार्ग है श्वास नली का मार्ग है, ठीक है, और यहाँ से ये आहार जाने का मार्ग है, यहाँ पे ये दोनों खुलते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, स्वर तंत्र यानी कि लेरिक्स। एक तो हो गया फेरेविक्स, एक हो गया लेरिक्स। लेरिक्स क्या होता है, ये ग्रसनी को श्वास नली से जोड़ता है, यानी लेरिक्स का काम क्या है, लेरिक्स ये देखो ये है ग्रसनी, ये पूरी लाइन क्या है ग्रसनी, और यहाँ से ये है, यहाँ पे है लेरिक्स, लेरिक्स यानी स्वर तंत्र, ठीक है, बिल्कुल जो आपके जस्ट जहाँ से आवाज़ निकलती है इसी को बोलते हैं स्वर तंत्र, इससे आवाज़ निकलती है, ठीक है। और ये क्या करता है, श्वास नली जो आगे को श्वास नली है, ये वाली नली को जोड़ने का काम करता है लेरिक्स। यहाँ पे एक आप देख सकते हो आपको जो उठा हुआ सा होता है, ठीक है, कंठ जिसे बोलते हैं हम, ठीक है, साधारण भाषा में, तो वही हमारा लेरिक्स होता है, ठीक है, जो कि वायु को घाटी द्वार की सहायता से श्वास नली में पहुंचाता है, ठीक है। यानी कि जो हमारी घाटी जो होती है, यानी कि खाली जगह जो होती है यहाँ पे, उसको वायु द्वार से, घाटी द्वार की सहायता से श्वास नली में हवा पहुंचाने का काम करता है लेरिक्स, ठीक है, यहाँ पे। और इस पर उपस्थित बना एक ढक्कन जो कि घाटी ठीक है, ढक्कन कहलाता है, जो कि क्या कहलाता है, इपीग्लोटिस। इपीग्लोटिस, इपीग्लोटिस क्या है? इपीग्लोटिस एक उपास्थि होती है, उपास्थि का बना ढक्कन होता है, यानी कार्टिलेज का बना एक ढक्कन होता है उस प्रकार का कि जो आपको यहाँ पे रोकने का काम करता है आपके भोजन को और हवा को, ठीक है, यानी कि सिर्फ एक चीज को ही अंदर जाने देता है, ठीक है, यानी कि अगर आप श्वास ले तो आप श्वास वाली नली में श्वास जाएगी और भोजन वाली नली में भोजन जाएगी, ठीक है, यानी कि श्वास नली में श्वास जाएगा और आहार नाल में आहार जाएगा, ठीक है। तो ये काम किसका होता है? ये काम होता है हमारे इपोग्लोटिस का, ठीक है, यानी घाटी ढप्पन का, ठीक है, जो आपको लिख रहा है घाटी ढप्पन, यानी इपोग्लोटिस का काम होता है कि किधर कौन सी चीज़ जानी है, यानी ये चौराहे पर पुलिस का काम करती है कि जैसे कि आपको पता है चौराहे पर एक पुलिस लगी होती है, वो बता दी है किस साइड को रोकना है, किस साइड को भेजना है, ठीक है। तो ये काम कौन करता है? हमारा इपोग्लोटिस करता है, ठीक है। I hope कि यहाँ पे इपोग्लोटिस भी आपको समझ में आ गया। किस पे लगा होता है? ये स्वर तंत्र के ऊपर लगा होता है, ठीक है, ये लेरिक्स के ऊपर लगा होता है इपोग्लोटिस, ठीक है, जो कि उपास्थि का बना होता है। किसका होता है? उपास्थि का। अब जो घाटी ढप्पन जो होता है ये भोजन और हवा दोनों को एक साथ नहीं जाने देता। देखो वही बात है कि जो हमारा इपोग्लोटिस जो होता है वो भोजन और हवा दोनों को एक साथ नहीं जाने देता, ठीक है। तो कभी-कभी क्या होता है, आपको देखा होगा कभी-कभी फंदा लगता है, ठीक है, यानी कि आपको एकदम छींक जो आती है या फंदा जो लगता है वो कैसे लगता है, ठीक है। तो फंदा क्या लगता है, जैसे कि आप भोजन कर रहे हो, ठीक है, आपको भोजन को पूरा संतुलन करने का काम किसका है? हमारे मस्तिष्क का, ठीक है। तो आप भोजन कर रहे हो और आप किसी ख्वाब में खो गए या किसी के ध्यान में आप भटक गए, तो उस समय अब आपका मस्तिष्क तो ध्यान में भटका हुआ है, आपका मस्तिष्क बता ही नहीं रहा है कि आप भोजन कर रहे हो या हवा ले रहे हो, ठीक है। तो अब ये जो है इपोग्लोटिस यानी घाटी ढप्पन, अब वो डाउट में पड़ जाएगा कि भोजन आ रहा है या हवा आ रही है, भोजन आ रहा है या हवा आ रही है, ठीक है। पता चला कि आ रही है हवा, ठीक है, और उसने मार्ग खोल दिया भोजन वाला, ठीक है, तो, तो या आ रहा है भोजन, उसने मार्ग खोल दिया हवा वाला, ठीक है, यानी फेफड़ों वाला मार्ग खोल दिया। अब उस कंडीशन में भोजन कहाँ पे जाएगा? फेफड़ों की तरफ। अब फेफड़ों की तरफ जब भोजन जाता है तो फेफड़े उसे देखते हैं और फेफड़े उसे एकदम रिफ्लेक्स कर देते हैं, यानी वापस कर देते हैं। इसी वजह से हमको क्या लगता है, एकदम फंदा लगता है, और कभी-कभी ये चावल या जो भी खाते हो आप वापस आ जाते हैं नाक के मार्ग से, ठीक है। तो ये घाटी ढप्पन का काम होता है, यानी इपोग्लोटिस का काम होता है, जब जब हमारा मस्तिष्क उस समय थोड़ा सा डाउटफुल हो तब, ठीक है। तो जो फंदा जब आपको लगता है तो जब भी लगता है जब आप या तो अचानक एकदम डायरेक्ट कोई चीज़ खा लें, ठीक है, बिना सोचे समझे, या आप कहीं ख्वाबों में खो जाएं और एकदम अचानक खाएं और फिर आपको याद आए, तब आपका फंदा ये लग जाता है, ठीक है। तो इपोग्लोटिस का काम आपको समझ में आ गया होगा, यानी घाटी ढप्पन का काम होता है कि भोजन और हवा को एक साथ नहीं जाने देना, ये अलग-अलग रास्ते में, यानी भोजन को भोजन वाली नाल में जाने देना और हवा को हवा वाली नली में जाने देना, ठीक है। यहाँ तक के पॉइंट आपको I hope समझ में आ गया होगा। सबसे पहले क्या है, नोज, नोज के बाद नासा छिद्र, यानी कि दो छिद्र होते हैं नाक के, उसके बाद जो मार्ग होता है तो नासा मार्ग, उसके आगे को ग्रसनी, ठीक है, जो कि मुंह के अंदर खुली होती है, उसके उसको जोड़ने का काम कौन करता है, स्वर तंत्र, जो कि श्वास नली में जोड़ने का काम करता है, और उसके ऊपर जो लगा होता है घाटी ढक्कन लगा होता है, ठीक है। इस प्रकार से आपको याद रखना।
अब श्वास नली वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है श्वास नली, ठीक है, जिसको ट्रैकिया बोलते हैं। ये लगभग 10 से 12 सेमी लंबी होती है, ठीक है, लगभग में है, ठीक है, ज़्यादा कम हो सकती है, लगभग 10 से 12 सेमी लंबी होती है श्वास नली, ठीक है। मैंने बताया था आहार नली अलग होती है और श्वास नली अलग होती है। श्वास नली के द्वारा श्वास जाती है, यानी हवा का काम होता है, और आहार नली के द्वारा आहार जाता है, जो कि मैंने आपको पाचन तंत्र में पढ़ाया था, ठीक है, जिससे जिससे श्वास फेफड़ों में पहुंचती है, यानी कि जो श्वास नली होती है जिससे श्वास आपकी कहाँ पहुंचती है, फेफड़ों के अंदर, ठीक है। इसके ऊपर उपास्थि के बने क्या होते हैं, हाइलिन अधूरे छल्ले होते हैं, ठीक है। ये मैं आपको समझाता हूं, जैसे कि ये हमारे फेफड़े हैं, ठीक है। अब फेफड़ों के ये वाली जो है हमारी क्या है, उपास्थि, क्या है ये, सॉरी उपास्थि श्वास नली, ठीक है। अब श्वास नली के ऊपर आप देख रहे हो ये छल्ले टाइप के जो हैं वही क्या है, हाइलिन, क्या है, हाइलिन, ठीक है, इन्हीं को बोलते हैं हाइलिन, ठीक है। तो जो श्वास नली के ऊपर छल्ले लगे होते हैं वो पूछा जाए काय के होते हैं, उपास्थि के यानी कार्टिलेज के लगे होते हैं, ठीक है। जो हड्डी से कम मजबूत होता है उसी को बोलते हैं कार्टिलेज, ठीक है। जैसे कि हमारे टखने के अंदर भी कार्टिलेज होता है, ठीक है। तो वहां पे जो उपास्थि हाइलिन जो होते हैं, जो अधूरे छल्ले होते हैं आधे, ठीक है, जिनका आकार होता है सी आकार का, तो पूछा जाए सी आकार के होते हैं, क्या होते हैं, हाइलिन, काय पे लगे होते हैं, श्वास नली पे यानी ट्रैकिया पर, ठीक है। तो इसी से अब श्वास नली के द्वारा ही श्वास किसमें जाएगी हमारी, फेफड़ों के अंदर। अब देख सकते हो यहां से ये दो भागों में विभक्त हो जाती है, इन दो भागों को बोला जाता है, ठीक है, ब्रोकियस। क्या बोला जाता है, ब्रोकियस, ठीक है, ब्रोकियस बोला जाता है इन दो भागों को। जो श्वास नली हमारी दो भागों में बट जाती है इसी को बोला जाता है ब्रोकियस। और ये क्या होती है, जिसकी प्रमुख शाखा होती है, ठीक है, क्या होती है, प्रमुख शाखा, ठीक है। तो ये तो हो गई हमारी श्वास नली, इसके ऊपर जो लगे हुए हैं हाइलिन, और ये क्या हो गए, ब्रोकियस, ठीक है, क्या हो गए, ब्रोकियस, ब्रोकियस, ठीक है, जो कि प्रमुख शाखा होते हैं, यानी कि इसकी प्रमुख शाखा है, ठीक है। अब देखो ये आगे जाके और छोटी छोटी शाखाओं में बटेगा, ठीक है। तो अब उसको क्या बोलेंगे, ठीक है, तो जो आगे जाकर छोटी छोटी शाखाओं में बटेगा उसको क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे ब्रोकियोलेस, ब्रोकियोलेस, ठीक है। ये इसी नाम से बोले जाते हैं, इंग्लिश हिंदी दोनों नाम सेम है, तो आपको ये याद रखने ही पड़ेंगे, ठीक है। तो ब्रोकियोलेस क्या होते हैं, अब जो आगे देख सकते हो आप, आगे जाके ये अन्य शाखाओं में जो बट गए, ठीक है, यानी कि उपशाखाएं इन्हें कह सकते हैं, इन्हीं को बोला जाता है ब्रोकियोलेस, ठीक है, ब्रोकियोलेस। तो ये हो गए, क्या हो गए, ब्रोकियस, ब्रोकियस और इसे ब्रोकियोलेस, ठीक है। तो ब्रोकियस और ब्रोकियोलेस में आपको अंतर पता चल गया होगा। श्वास पहले, सबसे पहले क्या है हमारी श्वास नली, श्वास नली जब दो भागों में बटी तो उन्हें कहलाया ब्रोकियस, और वो अन्य शाखाओं में बट गए तो वो कहलाएंगे ब्रोकियोलेस, ब्रोकियोलेस, ठीक है, जिनको उपशाखा के नाम से भी जाना जाता है। क्या है, उपशाखा, ये उपशाखाएं हो गई इसकी छोटी छोटी सी, ठीक है। अब समझते हैं आगे, तो आगे अब इसके आगे क्या होता है, इसके आगे होता है वायु कोष्ठ, जिसको बोला जाता है एल्वोल, एल्वोली, ठीक है।
एल्वेली, यहाँ जाकर वायु रुकती है। जो हम श्वास जो ले रहे हैं वो यहीं जाकर वायु रुकती है, ठीक है। जैसे कि ये जो आपको दिख रहा है ये तो हो गई हमारी श्वास नली, ये क्या हो गया ब्योकस, ठीक है, ये क्या हो गया ब्योकिलस, और ये जो आपको गोल गोल से जो दिख रहा है यही है हमारे वायु कोष्ठ यानी एल्वोली, ठीक है। यहाँ जाकर वायु इसमें जाकर क्या हो जाती है, रुक जाती है, ठीक है। इसके अंदर जाकर वायु रुक जाती है और इसमें से अब रक्त कोशिका तक, अब जो वायु है अब वो कहाँ तक पहुंचनी है, हमारी कोशिका तक। तो अब उस कोशिका तक ले जाने का काम किसका होता है, रक्त का। अब मैंने आपको, आपको रक्त परिसंचरण तंत्र पढ़ाया था तो उसमें बताया था फेफड़ों का काम है रक्त को शुद्ध करना। तो वो शुद्ध का मतलब होता है कि जो वायु इधर से आई अब उस वायु को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेना, ठीक है। तो जो वायु किसके अंदर होती है, वायु कोष्ठ के अंदर जो छुपी होती है वायु, जो आपको पीले पीले दिख रहे हैं ये सब क्या है, वायु कोष्ठ, ठीक है। इनकी हजारों लाखों में संख्या होती है, ठीक है। तो इनके अंदर वायु होती है, यानी कि शुद्ध ऑक्सीजन इनके अंदर छुपी होती है, वो किसमें मिल जाती है, हमारे रक्त में, और रक्त के द्वारा हमारे कहाँ पहुंचती है, कोशिका तक, ठीक है। अब जो फेफड़े जो होते हैं, फेफड़े हल्के गुलाबी रंग के होते हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है। और ये कोमल तथा लचीले होते हैं, कोमल होते हैं और थोड़े लचीले टाइप के होते हैं, ठीक है। इनके चारों ओर पतली दोहरी झिल्ली लगी होती है। कैसी झिल्ली होती है, दोहरी, ठीक है, जो मेम्ब्रेन की बनी होती है, दोहरी झिल्ली इनके चारों ओर लगी होती है। देखो एक झिल्ली से तो ये रुके होते हैं और एक झिल्ली पूरे को संभाल के रखती है, इसी को बोला जाता है फेफड़े, ठीक है। I hope कि आपको यहां तक कि ये फेफड़ों का काम समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब फेफड़ों के द्वारा ये श्वासन क्रिया होती है, तो क्योंकि जो वायु कोष्ठ हैं वो किसके अंदर है, फेफड़ों के अंदर, ठीक है, यानी कि ब्रोंकियोल्स के जुड़े हुए जो होते हैं वायु कोष्ठ, उनके अंदर ही वायु रुकी हुई, ठीक है। अब इसके रक्त के द्वारा ये वायु कहाँ पहुंचेगी, हमारे शरीर के पास, ठीक है। तो अब देखेंगे respiratory system में आप आराम से समझ सकते हैं ये क्या है, नोज। अब नोज के आगे हमारा जो नासा, ठीक है, नासा छिद्र, इसके अंदर छिद्र, उसके बाद नासा मार्ग, और नासा मार्ग के बाद आपका क्या कहलाएगा, ग्रसनी यानी प्रवेश, उसके बाद आपका स्वर तंत्र यानी लेरिक्स, ठीक है। अब लेरिक्स से जो जुड़ा होता है इसके ऊपर क्या होता है, एपिडोपिक, यानी कि मैंने बताया घाटी ढक्कन, ठीक है, जो कि घाटी का ढक्कन होता है, इधर से इधर खुलने का काम करता है। उसके बाद आपकी ट्रेकिया यानी कि श्वास नली, और ठीक है उसके बाद ब्रोंस, ठीक है, यानी कि जो मेन दो शाखाएं हैं उनको क्या बोलेंगे, ब्राउन्स, और उसके बाद ब्रोक्यूलस यानी कि जो छोटी छोटी शाखाएं होंगी, उप शाखाएं, उनको बोलेंगे ब्रोक्यूलस, और उसके बाद एबोली, एबोली क्या होंगे, जो छोटे छोटे इसके ऊपर जिसमें वायु रहती है उसको क्या बोलते हैं, एबोली, ठीक है। यहां तक कि आपको पॉइंट समझ में आ गए होंगे, इतने पॉइंट जो श्वसन तंत्र के होते हैं। अब हमारा श्वसन का तो हो गया, अब जो हम सांस लेते हैं और छोड़ते हैं वो किसके द्वारा छोड़ते हैं, आपको अभी समझ रहे होंगे कि फेफड़ों के द्वारा नहीं, इसमें जो मेन काम जो करता है वो हमारा करता है डायफ्राम। क्या करता है, डायफ्राम, ठीक है। तो अब डायफ्राम को मैं आपको समझाता हूं डायफ्राम क्या है, ठीक है। तो डायफ्राम का पहले आप पॉइंट पढ़ लीजिएगा। ये फेफड़ों को लेने, ठीक है, फेफड़ों से सांस लेने तथा छोड़ने की सहायता करता है, ठीक है। फेफड़ों के साथ में जो सांस आ रही है उसको लेने तथा छोड़ने का काम कौन करता है, डायफ्राम, ठीक है। डायफ्राम होता कहाँ है, तो ये जो है फेफड़ों के जस्ट नीचे जो जुड़ा हुआ पॉइंट है, यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है, ये वाला जो पॉइंट है, ठीक है, ये जो दिख रहा है आपको, ये वाला ही है हमारा डायफ्राम, ठीक है। ये क्या करता है, जो डायफ्राम है ये जब हम सांस ली तो, तो ये क्या हो जाता है, नीचे को दब जाता है, ठीक है। सांस लेने से क्या हो जाता है, ये नीचे की ओर दब जाता है, ठीक है। तो हमारे अंदर सांस फेफड़ों के अंदर काफी ज्यादा आ जाती है। अब उस फेफड़ों को सांस छोड़नी है तो फेफड़े तो नहीं छोड़ेंगे। अब क्या होगा, ये डायफ्राम से कहेगा फेफड़े कि भाई इस सांस को छोड़ना है, तो ये डायफ्राम ही बढ़ जाएगा, ऊपर की ओर उठ जाएगा। जब डायफ्राम ऊपर की ओर उठेगा तो जो सांस हमारी सब बाहर निकल जाएगी, ठीक है। तो डायफ्राम का काम है महत्वपूर्ण, ठीक है। कभी-कभी आपने देखा होगा कि किसी व्यक्ति का एक्सीडेंट हो जाता है, उसके कोई चोट नहीं लगती है, फिर भी वो व्यक्ति की डेथ हो जाती है, मर जाता है। क्यों? क्योंकि उसके डायफ्राम जो कि मसल्स का बना होता है उसमें इफेक्ट आ जाता है, वो खराब हो जाता है, ठीक है। इसकी वजह से उसकी क्या हो जाती है, मृत्यु, ठीक है। और आपने कभी-कभी देखा होगा मूवियों में कि घुसा मारने से ही किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, तो क्या होता है, वो डायफ्राम पर ही असर हो जाता है, क्योंकि डायफ्राम का काम ही है सांस को लेना और छोड़ना, फेफड़ों की सहायता करना। फेफड़ों को जो सहायता देता है वो कौन करता है, डायफ्राम, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। तो पूछा जाए डायफ्राम का काम है तो फेफड़ों के साथ सांस लेना और छोड़ना, ठीक है। आगे का पॉइंट समझते हैं, नोट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑक्सीजन को, ठीक है, शरीर की कोशिका तक ले जाना रक्त का कार्य है। यानी कि जो ऑक्सीजन जो आ गई हमारे किसके अंदर आ गई, फेफड़ों के अंदर आ गई, तो उसको अब शरीर की जो कोशिकाएं हैं, आपको पता है ऑक्सीजन की जरूरत किसको है, हमारे शरीर की कोशिकाओं को जरूरत है, ठीक है। और कोशिकाओं के अंदर कौन सी होती है, माइटोकॉन्ड्रिया, वो ही सबको ऑक्सीजन ग्रहण कराती है, ठीक है। तो रक्त का काम है, ठीक है। अब रक्त में भी आपको पता है रक्त के अंदर तीन तत्व पाए जाते हैं। कौन कौन से तत्व होते हैं, आरबीसीज, डब्ल्यूबीसीज और प्लेटलेट्स। तो अब इनमें से किसका है, ठीक है, इनमें से भी कौन सा ऑक्सीजन लेके जाता है, ठीक है। देखो प्लेटलेट्स का काम तो ऑक्सीजन ले जाना नहीं है, ठीक है। प्लेटलेट्स का काम है जैसे कि आपको डेंगू, इन बीमारियों में रक्षा करना, ठीक है। और डब्ल्यूबीसीज का काम है हमें डिजीज से बचाना, बीमारियों से बचाना। और आरबीसीज के अंदर पाया जाता है एक तत्व जिसका नाम है हीमोग्लोबिन, ठीक है। तो आरबीसीज के अंदर क्या पाया जाता है, हीमोग्लोबिन। ये हीमोग्लोबिन ही ऑक्सीजन को लेकर जाता है, ठीक है। इस हीमोग्लोबिन के अंदर एक तत्व पाया जाता है हीम, ठीक है। अब जो हीम जो है वही लेके जाता है ऑक्सीजन को, ठीक है। हीम नामक जो तत्व होता है वही ऑक्सीजन को लेकर जाता है, ठीक है। जो फेफड़ों से ऑक्सीजन को शरीर की कोशिकाओं तक लेकर जाता है, यानी हीमोग्लोबिन लेके जाता है शरीर की कोशिकाओं तक रक्त को, ठीक है। और रक्त में क्या रख के, ऑक्सीजन को, ठीक है। क्या करता है, कोशिकाओं से ऑक्सीजन उनको ग्रहण कराता है और उनसे कार्बन डाई गैस ले लेता है। यह मैंने आपको बताया था रक्त परिसंचरण तंत्र में, जिसके कारण रक्त का रंग क्या हो जाता है, लाल। तो हीमो पूछा जाए कि किसके कारण रक्त का रंग लाल होता है, तो हीमोग्लोबिन के कारण, ठीक है। अब आपको मैंने एक पॉइंट बताया था कि अशुद्ध रक्त जो होता है उसके अंदर क्या कौन सी गैस होती है, CO2 यानी कार्बन डाई गैस, ठीक है, को फेफड़ों तक लाकर भी छोड़ता है। यानी हीमोग्लोबिन डबल काम करता है, एक तो ऑक्सीजन को ले जाएगा कोशिका तक, और कोशिका के पास अगर कोई कार्बन डाई गैस है तो उसको ला के छोड़ेगा कहां पे, फेफड़ों तक, ठीक है। और इसी को रक्त परिसंचरण तंत्र कहते हैं, यानी दोहरा परिसंचरण, एक तरफ शुद्ध रक्त चलता है, एक तरफ क्या चलता है, अशुद्ध रक्त। ये मैंने रक्त परिसंचरण तंत्र में बहुत अच्छी तरह से आपको समझाया है, ठीक है। I hope कि यहाँ तक आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, ठीक है।
आगे समझते हैं, आगे पॉइंट है हमारा कोशिका श्वसन। कोशिका श्वसन क्या होता है? खाद्य पदार्थ के पाचन के फलस्वरूप प्राप्त ग्लूकोज का कोशिका में ऑक्सीजन द्वारा ऑक्सीकरण किया जाना ही कोशिकीय श्वसन कहलाता है। नहीं समझ में आया होगा, मैं आपको बता रहा हूँ, जो आपने कोई पदार्थ खाया उसके बाद आपने उससे जो ग्लूकोज यानी कि ऊर्जा जो प्राप्त करी ऑक्सीजन से तोड़कर, यानी आप जो खाते हो कोई भी भोजन तो उसमें ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। जब भी आप कोई भोजन लोगे तो आपको श्वास की भी जरूरत है, आपको श्वास नहीं मिल रही है और आप भोजन खा रहे हो तो आपका भोजन पाचन नहीं होगा, ठीक है। तो जो ऑक्सीजन के द्वारा आपको ग्लूकोज प्राप्त होगा ऑक्सीजन की क्रिया कर कर, तो उसे बोलेंगे कोशिकीय श्वासन। और ये दो प्रकार के होते हैं, एक होता है ऑक्सी श्वासन, ऑक्सी श्वासन और दूसरा होता है अनऑक्सी श्वासन, ठीक है। तो ऑक्सी श्वासन क्या होता है? ये प्रक्रिया ऑक्सीजन की उपस्थिति में होती है, यानी ऑक्सी श्वासन प्रक्रिया किसकी उपस्थिति में होती है? ऑक्सीजन, यानी इसमें ऑक्सीजन की जरूरत होती है, ठीक है। इसमें ऑक्सीजन पदार्थ का पूरा ऑक्सीकरण होता है, यानी कि जितना भी ऑक्सीजन से कोई टूटने वाला पदार्थ है जो ऑक्सीजन से टूट सकता है तो उसका पूरा ऑक्सीकरण होता है, पूरे से पूरा टूट जाता है, जिसके फलस्वरूप सी ओ टू और एच टू ओ बनता है, यानी कि कार्बन डाई गैस बनती है और जल प्राप्त होता है, और अधिक से अधिक क्या निकलती है? ऊर्जा। आप यहां से समझ सकते हैं, देखो C six H twelve O six यानी ग्लूकोज, ठीक है, और क्या है, इसको ऑक्सीजन से क्रिया कराई, ठीक है, ऑक्सीजन से क्रिया कराने पर क्या बना? कार्बन डाई गैस, ठीक है, और क्या बना? जल, और क्या प्राप्त हुई? ऊर्जा। अब ऊर्जा भी इसमें ऑक्सी श्वासन में कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है तो पूछा जाए थर्टी सिक्स यानी कि छत्तीस एटीपी ऊर्जा प्राप्त होती है। अब एटीपी की फुल फॉर्म क्या होती है? एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। तो एटीपी छत्तीस एटीपी ऑक्सीकरण श्वसन क्रिया में कितनी? छत्तीस एटीपी। और अनऑक्सी में क्या होता है? ये प्रक्रिया ऑक्सीजन की उपस्थिति में नहीं होती है, ठीक है। तो इसे अनऑक्सी श्वासन के अंत में जब भी प्रक्रिया होती है लेकिन ऑक्सीजन इसमें मौजूद नहीं होती है, तब क्या बनता है? इसमें पायरुविक अम्ल बनता है। क्या बनता है? पायरुविक अम्ल। तो पूछा जाए अनऑक्सी श्वासन में कौन सा अम्ल बनता है? पायरुविक अम्ल बनता है, ठीक है। और इसमें कितनी ऊर्जा मिलती है हमें? दो एटीपी ऊर्जा मिलती है, ठीक है। तो छत्तीस एटीपी ऊर्जा इधर मिली और दो एटीपी इधर मिली, तो कुल मिला के कितनी ऊर्जा मिलती है हमें? थर्टी एट यानी कि अड़तीस एटीपी ऊर्जा प्राप्त होती है। तो यही नोट है आपके लिए, याद रखना है कि ग्लूकोज के एक अणु में दो पायरुविक अम्ल अणु बनते हैं, यानी कि जो पायरुविक अम्ल के अणु बनते हैं वो कितने बनते हैं? दो, ठीक है। कौन सी प्रक्रिया द्वारा? ग्लाइकोलिसिस विघटन द्वारा, यानी ग्लाइकोलिसिस विघटन के द्वारा एक ग्लूकोज में दो पायरुविक अणु बनते हैं, ठीक है। और ग्लूकोज के एक अणु में श्वासन कुल मिलाकर कितना प्राप्त होता है? अड़तीस एटीपी, यानी छत्तीस ऑक्सी श्वासन से और दो अनऑक्सी से, तो कुल मिलाकर अड़तीस एटीपी ऊर्जा प्राप्त होती है। और इस ऊर्जा को जो प्राप्त करने वाली ऊर्जा को क्या बोला जाता है? क्रेब्स चक्र बोला जाता है। क्या बोला जाता है? क्रेब्स चक्र, ठीक है। यानी कि ग्लूकोज से ऊर्जा प्राप्त करना क्या कहलाता है? क्रेब्स चक्र कहलाता है, ठीक है। I hope कि यहाँ तक आपको पॉइंट बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। नहीं आए तो आप एक बार वीडियो को और देखें। चलिए very important question answer test लगाते हैं, आपको बहुत आसान तरीका से क्वेश्चन लगा सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन को बड़ा ध्यानपूर्वक आप पढ़ें। श्वासन के दौरान कौन सी गैस परिवर्तन नहीं होती है, ठीक है। तो अब जो श्वास काम लेते हैं तो कौन सी गैस नहीं बदलती है? हमने देखा था कि नाइट्रोजन जो गैस थी अठहत्तर परसेंट ही ले रहे थे, अठहत्तर परसेंट ही छोड़ रहे थे। इसका आंसर क्या हो जाएगा? एन टू, यानी कि नाइट्रोजन गैस नहीं परिवर्तन होती है, ठीक है।
मनुष्य में श्वासन का प्रमुख अंग है, तो मनुष्य के अंदर जो श्वासन का प्रमुख अंग है वो क्या है? हमारे फेफड़े, ठीक है। तो क्या आंसर हो जाएगा इसका? फेफड़े, ठीक है। आप वीडियो को पॉज कर कर मुझसे पहले देने का आंसर कोशिश करें, ठीक है। श्वासन के दौरान कौन सी गैस आवश्यकता होती है, यानी कि जब हम श्वासन प्रक्रिया करते हैं हमें कौन सी गैस की आवश्यकता होती है, तो हमें सबसे ज़्यादा कौन सी गैस की आवश्यकता होती है? O two यानी ऑक्सीजन गैस की आवश्यकता होती है, ठीक है, श्वासन के दौरान। ये आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इस क्वेश्चन को आप पढ़कर, श्वासन के समय मनुष्य के फेफड़ों में ऑक्सीजन की कितनी मात्रा वायुकोष्ठ में सुरक्षित रहती है, यानी कि जो वायुकोष्ठ जो थे मैंने आपको बताया था, जिनको एब्लिक बोल रहे थे, ठीक है, सबसे लास्ट पॉइंट में पीले पीले मैंने आपको बताए थे, उनके अंदर कितनी परसेंट ऑक्सीजन रुकती है, ठीक है, ये पूछ रहा है क्वेश्चन। अनऑक्सी श्वासन में कितनी एटीपी ऊर्जा होती है? अनऑक्सी श्वासन यानी कि जिसको अनऑक्सी श्वासन कौन सी थी, जो मतलब ऑक्सीजन की उपस्थिति में नहीं हो, तो उसमें बन रही थी दो एटीपी ऊर्जा। कितनी ऊर्जा? दो एटीपी ऊर्जा, ठीक है। और ऑक्सी में कितनी बढ़ रही थी? छत्तीस एटीपी, कुल मिलाकर अड़तीस एटीपी, ठीक है। मछली में श्वासन का अंग है, तो मछली में गलफड़े, अब गलफड़े विकल्प नहीं होगा क्लोम, और क्लोम नहीं होगा तो गिल्स, ठीक है। तो क्या आंसर होगा? क्लोम, ठीक है। I hope कि आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ रहा होगा, ठीक है। रक्त का रंग लाल होता है किसके कारण? इसका आंसर ये आपको कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है। स्तनधारी जीव में श्वासन का प्रमुख अंग है, तो स्तनधारी जीवों में श्वासन का अंग मैंने बताया था क्या होता है? फेफड़े, ठीक है। जैसे मनुष्य क्या स्तनधारी हैं, पशु क्या स्तनधारी हैं, उनके अंदर क्या होगा? फेफड़े मुख्य अंग होगा श्वासन का, ठीक है। उसके बाद निश्वासन, यानी कि निश्वासन आप किसे बोलते हैं यह आपको पता होना चाहिए। निश्वासन मतलब होता है श्वास को छोड़ना। समय, ठीक है, ऑक्सीजन की कितनी मात्रा वायुमंडल में प्राप्त होती है, ठीक है। जब हम श्वास छोड़ते हैं तो ऑक्सीजन की कितनी मात्रा वायुमंडल में जाती है हमारी, ठीक है। तो कितनी जाती है? सत्रह परसेंट मात्रा जाती है। लेते कितने? इक्कीस परसेंट, और छोड़ते समय कितनी छोड़ते हैं? सत्रह परसेंट लगभग, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी आकार का होता है, तो इसका आंसर भी आपको कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है। तो जिन क्वेश्चनों को मैंने आपको लिख दिया कमेंट बॉक्स, उनका आंसर आप दे ताकि मुझे ये पता चले कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी तरह समझ में आया या नहीं आया, ठीक है। तो आपने जिसने आंसर दिया तो उसके बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, ठीक है। श्वास नली की लंबाई लगभग, तो श्वास नली की लंबाई मैंने बताई थी लगभग होती है दस से बारह सेमी, ठीक है। तो कितनी होती है? दस से बारह सेमी श्वास नली की लंबाई होती है, ठीक है। उसके बाद मनुष्य एक मिनट में लगभग श्वास छोड़ता और लेता है, ठीक है। तो एक मिनट में कितनी बार लेता है ये भी मैंने आपको बताया था, बच्चों की मैंने बताया था कितनी होती है, बाईस से पच्चीस बार। तो मनुष्य की आपको मैंने बताया था, इसका आंसर भी आपको कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है। I hope कि आपको वीडियो बहुत अच्छी तरह से समझ में आया होगा, और वीडियो आपको अच्छी तरह समझ में आया हो तो आप हमारे hi fi study point को सब्सक्राइब करें, साथ ही वीडियो को लाइक करें। जय हिंद, जय भारत।